आप सभी का स्वागत है Ravizone Farming Leader में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज आए हैं हम करनाल, the poultry Karnal पर, जहां हम देखेंगे डबल एफ जी की मुर्गे मुर्गियां और समझेंगे उनके बारे में और पोल्ट्री फार्म के बारे में। तो चलिए देखते हैं। भुला दे डर, भुला दे डर, कुछ अलग कर, कुछ अलग कर। किसान साथियों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे Ravizone Farming Leader में।
जी सर, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है सर हमारे फार्म पे।
जी thank you.
जी
सामने से जो हमारे किसान भाई, हमारे व्यूवर्स, हमारे सब्सक्राइबर हमें और आपको यहाँ देख रहे हैं आपके फार्म the poultry Karnal पर, पहले तो अपना और अपने फार्म का पूरा जो है परिचय दें।
जी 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 सर, मेरा नाम सर Sandeep Kumar setia है।
जी।
मैं करनाल से ही बिलोंग करता हूँ और इस काम में आए हुए मुझे साढ़े चार साल हो चुके हैं।
जी।
और हमारे साथ वो भी व्यक्ति काम कर रहे हैं जो पिछले 1980 से वर्किंग में हैं।
जी।
उन लोगों से हमने सीख के इसको शुरू किया और हमारे मुख्य तौर पे डबल एफ जी में हम काम कर रहे हैं, जिसका हम बड़े पैमाने पे चूज़ा भी बनाते हैं। लगभग एक डेढ़ लाख चूज़ा महीने का हम बनाते हैं।
जी।
और कड़कनाथ में भी हम काम कर रहे हैं।
तो सर, जैसा आपने कहा डबल एफ जी और कड़कनाथ, तो अगर देखा जाए तो कड़कनाथ अपनी जगह और डबल एफ जी अपनी जगह क्या-क्या मतलब विशेषता रखता है?
जी जी, देखो sir, double F G desi breed में आता है।
जी।
ये एक ऐसी ब्रीड है जो जल्दी ग्रोथ करती है और लगभग आमदनी का भी अच्छा सोर्स है। यदि कोई एक हज़ार या दो हज़ार मुर्गी से शुरुआत करता है तो इसका कोई भी मतलब ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की इसमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती और कम लो इन्वेस्टमेंट से ये काम शुरू हो जाता है।
जी।
और इसके अंदर इनकम भी अच्छी है क्योंकि सत्तर परसेंट ये अंडा देती है।
जी।
ज़्यादातर हमारे जितने भी फार्मर्स हमसे जुड़े हैं वो लोग मुख्य तौर पर अपने आसपास की मार्केट में इसका अंडा सेल करते हैं। शुरुआत के दिनों में तो वो बहुत कम रेट में इसको बेच के उन्होंने मार्केट क्रिएट किया है, लेकिन आज वो बहुत अच्छा कमा रहे हैं। तो हमने सोचा कि क्यों ना और लोग भी इसमें आएँ और जिस तरह पढ़े लिखे लोग भी आ रहे हैं, सभी कैटेगरी के लोग इस काम को करने में आज इंटरेस्ट ले रहे हैं।
जी।
और मैं भी एक बिल्डर प्रोफाइल है मेरी, फ्लैट बनाता हूँ और मेरा भी इसमें आने का कारण यह है कि मुझे ये काम अच्छा लगता है और मैं भी चाहता हूँ मेरी तरह लोग भी इस काम में आएँ।
जी।
तो सर आपने डबल एफ जी के बारे में तो बताया, थोड़ा कड़कनाथ के ऊपर भी थोड़ा सा प्रकाश डालिए।
कड़कनाथ सर एक यूनिक ब्रीड है, हॉट ब्रीड में आता है।
जी।
वो मुर्गी काफ़ी प्रचलन में है आज के समय में।
जी।
कड़कनाथ जो है उसका गवर्नमेंट द्वारा भी बहुत उसमें सहयोग मिल रहा है। और कड़कनाथ के ऊपर आज हम बैठे नहीं, नहीं तो एक वीडियो हम पूरा उसका भी डालेंगे अगले जब अगली बार आपका राउंड लगेगा तो उसकी पूरी जानकारी हम उस वीडियो में देंगे।
जी।
कड़कनाथ के बारे में सिर्फ इतना ही कहूँगा कि सरकार द्वारा इस ब्रीड को प्रमोट किया जा रहा है, सरकार द्वारा एक ऐप भी आ चुका है और हमारी क्रिकेट टीम के खिलाड़ी जो हैं इसका पूरा प्रमोशन कर रहे हैं।
जी।
और हिस्ट्री चैनल जो आपने जो ऐतिहासिक चीज़ों के लिए फेमस है, उसके ऊपर भी उसकी हिस्ट्री बन चुकी है कड़कनाथ की।
जी जी जी।
तो
तो सर डबल एफ जी का फार्म अगर कोई बंदा करना चाहे तो वो कम से कम कितने से शुरुआत करे और क्या कितना इन्वेस्टमेंट उसमें होगा?
जी डबल एफ जी के ऊपर अगर कोई काम करना चाह रहा है तो एक हज़ार बर्ड कम से कम वो रखे।
जी।
एक हज़ार बर्ड में दो लाख से पाँच लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट है। इसमें दो तरह से काम होता है।
जी।
यदि कोई आ, साल भर में लगभग छः बार इनकम चाहता है कि हर दो महीने के सर्कल में उसे पैसा मिले, तो वो उसको उसको पाल के बेच सकता है।
जी। हाँ, रोटेट सिस्टम में। अच्छा अच्छा।
उसको चिकन के पर्पज़ से पाले वो और उसे पाल कर बेच दे, फिर से नया फ्लोक डाले, फिर पाल कर बेच दे।
हम्म।
लगभग इसको तैयार करने में साठ से सत्तर रुपये किलो खर्चा आता है।
अच्छा।
दो किलो तक साइज़ का करके बेच सकता है और उससे पैसा कमा सकता है। एक सौ सत्तर रुपये भी अगर खर्च हुए तो दो किलो में एक एक सौ चालीस रुपये खर्च हुआ।
जी।
और इसका जो रेट रहता है मार्केट के अंदर सौ रुपये से दो सौ रुपये किलो रहता है।
अच्छा।
सौ रुपये किलो एक मिनिमम रेट है बुरे से बुरी कंडीशन में भी, और दो सौ रुपये किलो अच्छा रेट है जो मार्केट के अंदर इसकी डिमांड रहती है।
हम्म।
तो उस हिसाब से अगर दो किलो का करके वो सेल कर रहा है एक सौ चालीस रुपये खर्च करके, तो वो उसका दो सौ रुपये मिनिमम बिक रहा है और मैक्सिमम चार सौ रुपये में बिक रहा है।
कहीं ना कहीं चार सौ रुपये में बिक रहा है।
तो कुछ लोग तो इस तरह से काम कर रहे हैं।
अब जैसे आपने कहा कि 140 खर्चा, खर्चे से मतलब कौन कौन से खर्चे लगाए आपने, मतलब चूजा कितने का, कैसे, थोड़ा सा डिफाइन करके बताएंगे तो मेरे जो किसान भाई भाई हैं उन्हें थोड़ा समझ में आएगा।
जी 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 सर, जी जी क्यों नहीं सर, क्यों नहीं। इसके अंदर सर देखिए, सबसे पहले तो चूजा खरीदेगा वो, इसकी चूजे की कॉस्ट होती है पच्चीस से तीस रुपये, जो एक एवरेज रेट रहता है।
जी।
कभी बीस भी हो जाता है, कभी पैंतीस भी हो जाता है।
जी।
एवरेज रेट पच्चीस रुपये के अराउंड रहता है।
ठीक।
उसके बाद इसका ब्रूडिंग का खर्च है, इसको पालने के लिए जब ब्रूडिंग की जाती है। फिर उसके बाद कुछ मेडिसिन का खर्च है, जैसे एंटीबायोटिक्स हो गई या वैक्सीन हो गई, न्यूडॉक्स वैक्सीन हो गई, लसोटा गंबारो।
हम्म। जी।
उसके बाद फिर उसका फीड का खर्च है।
जी।
ये सब खर्चे जिसमें लेबर, बिजली, पानी, इवन then farm का किराया भी इनबिल्ड है,
हाँ, वो बहुत सारे जो अदृश्य खर्चे हैं जो हमें दिखाई भी नहीं देते और वो कहीं से आ जाते हैं।
वो सब। जी। बाकी अगर कोई चाहे चारे के साथ एक महीने के बाद वो इनको हरा चारा भी दे सकता है।
जी। अच्छा।
सब्जी की वेस्ट, जो सब्जी मंडी से वेस्ट मंडी मिलता है हरा चारा, खीरा, तोरी, घिया, पालक, मेथी, बथुआ, यहाँ तक कि हमारे आपके एरिया में, हमारे एरिया में बरसम होती है, जो भैंसों का चारा होती है, वो मुख्य तौर पे ये खाती हैं, वो इनको दिया जा सकता है,
जी। हम्म हम्म। बिल्कुल। हाँ, तो कहीं ना कहीं अपनी फीड कॉस्ट में हम, हम कमी कर सकते हैं।
कमी कर सकते हैं।
जी। तो
मैंने जो दो से पाँच लाख बताया है, वो मैंने दो लाख रुपए जो बजट बताया था वो हज़ार बर्ड का मीट पर्पज़ के लिए हुआ।
जी। अच्छा।
यदि कोई पाँच लाख रुपए का बजट रख रहा है तो वो अंडे तक ले जाने तक का खर्च मैंने बता दिया,
हाँ, क्योंकि टोटल उसमें और भी खर्चा, टाइम लगेगा।
और भी खर्चा, हाँ, तो अंडे तक का खर्च मैंने जो बताया वो पाँच लाख रुपए हज़ार बर्ड को तैयार करने में लगता है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो सर एक चीज़ इसी आपके उत्तर में से एक सवाल निकल के आया कि मतलब जो अंडे देने लायक हमारी मुर्गी है वो पूरी वयस्क कितने टाइम में हो जाती है और कितने टाइम में हमारा जो है प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा अंडे का?
देखिए सर, यहाँ तक कि हमने देखा है पाँच महीने ये पूरा टाइम लेती है, desi murgi की जितना ही टाइम लेती है अंडे देने के लिए।
जी। जी।
मीट पर्पज़ से तो ये ढाई महीने में तैयार हो जाती है, अपना पूरा वजन ले लेती है, बट अंडे के लिए अगर कोई रख रहा है तो पाँच महीने पूरे लेगी।
अच्छा।
उसमें पाँच महीने में अंडा स्टार्ट होता है और लगभग ये दो साल तक अंडे देती है, दो साल तक अंडे देती रहती है।
अच्छा, फिर उसके स्टार्ट होने के बाद दो साल तक दे, देती रहेगी। तो सर एक सबसे बड़ी विडंबना है कि आदमी पालता है, तैयार कर लेता है, उसके बाद उसका अंडा हो या मीट हो वो किसी दूसरे लोगों के हाथ में चला जाता है और उसका रेट वो तय करते हैं।
हाँ जी,
तो आपने जो है मार्केटिंग का जो एक ढंग बनाया है वो आप किस तरीके से सेल करते हैं और किस तरीके से चाहते हैं कि और लोग हमारे किसान भाई उसी तरीके को अपनाएं?
बहुत अच्छा सवाल किया सर आपने।
जी।
ये मेरे मन में भी बात थी, मैं करना चाह रहा था कि जो लोग मुर्गी पालते हैं डबल एफ जी ख़ास तौर पे, इस ब्रीड के ऊपर जो लोग एग्रीमेंट करते हैं कि अंडा हम उठाएंगे, वो बहुत ही न्यूनतम रेट देते हैं अंडे का।
हम्म। जी। जी जी।
लेकिन मैं कहूँगा कि उससे भी चाहे एक रुपया कम बिके, मार्केट खुद की ही बनानी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
शुरुआत के दिनों में थोड़ी परेशानी दिक्कतें आती हैं, लेकिन ऐसी कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
आज हम भी इसका बाज़ार बना चुके हैं। वही तरीका हर व्यक्ति को अडोप्ट करना चाहिए कि शुरू के दिनों में हो सकता है जैसे वाइट एग है दुकानों पे वो पाँच रुपये का बिक रहा है, तो उसकी जगह पर आप उसको सात रुपये रेट रखें, क्योंकि देसी अंडे की कॉस्टिंग सबको पता है थोड़ा एक्स्ट्रा आती है, तो सात रुपये रेट रखें चाहे बेशक आप।
जी। जी। हम्म हम्म।
शुरुआत के दिनों में दुकानों पर आप एफर्ट्स करें, उसके बारे में उसका प्रचार करें, दुकानों पर रखवाएं, जैसा कि हमने भी किया, और वो नेक्स्ट वीडियो में मैं पूरा मार्केट का दिखाऊंगा आपको।
बिल्कुल। जी।
उससे क्या है कि आपका वो खुद का मार्केट होगा,
हाँ, वो अपना बनाया हुआ मार्केट होगा, अपनी एक पहचान होगी, अपना एक चेहरा होगा।
पहचान होगी। धीरे धीरे वो सात रुपये रेट आपने जो अंडे का रखा है तो बड़े आराम से लोग उसको ले लेंगे, क्योंकि पाँच और सात में ज़्यादा फ़र्क नहीं है।
जी।
धीरे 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 आप उसको बारह रुपये तक ले जाएं, क्योंकि बारह रुपये एक अच्छी कीमत है अंडे की।
बिल्कुल।
और जब लोगों को टेस्ट का फ़र्क पता लगेगा और उसके मिलने वाले फ़ायदे उसको मिलेंगे, तो वो बाय अपने आप ही उसको बारह रुपये में भी परचेज करेंगे, क्योंकि ये एक ऑर्गेनिक एग है, ये एक देसी अंडा है, इसके ये बहुत ही मतलब अच्छे फ़ायदे देता है शरीर को।
जी।
तो जब लोग इसको यूज़ करेंगे तो अपने आप ही फिर वो महंगा भी खरीदेंगे।
तो सर आपने जैसे कहा कि ये ऑर्गेनिक है और बहुत ही फ़ायदा देता है, तो अगर कहीं ना कहीं हम ये जानना चाहें कि जो हमारा फार्मिंग वाला वो दूसरा अंडा है, हाइब्रिड जो है अगर कहें तो, और ये जो देसी है, ये इसमें जो है कितना फ़र्क है, प्रोटीन कंटेंट किस में ज़्यादा है और कितने परसेंट, क्या कुछ इसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
जी। जी। देखो सर, इसके अंदर जो प्रोटीन कंटेंट है वो दूसरे अंडे से लगभग सात परसेंट एक्स्ट्रा है। उसके अंदर अठारह परसेंट प्रोटीन होता है, इसके अंदर पच्चीस परसेंट तक प्रोटीन होता है।
जी। जी।
कोलेस्ट्रॉल की मात्रा इसमें बहुत कम होती है, उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा होता है।
जी।
और यहाँ तक कि इसके अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, क्योंकि ये ऑर्गेनिक तरीके से तैयार किया हुआ अंडा है और बहुत सारे नाना प्रकार की तरह की चीज़ें खाकर ये मुर्गी अंडा देती है, तो इसी वजह से इसके अंदर जो प्रोटीन है वो ज़्यादा होता है, पच्चीस परसेंट तक इसके अंदर प्रोटीन होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस तरह से ये फ़ायदा करता है। इसके अंदर इसके साथ अमीनो एसिड होते हैं जो काफ़ी फ़ायदा करते हैं शरीर के अंदर, और बहुत सारी खूबियाँ इस अंडे की हैं।
जी।
यदि वो लोग खाएंगे और कुछ दिन उसको खाने के बाद अपने आप ही वो फ़र्क बताएंगे कि हमने ये अंडा यूज़ किया तो कितना फ़ायदा।
मेनली क्या है कि आपने सारी बातों का तोड़ तो कर ही दिया कि ये ऑर्गेनिक है, लेकिन मैं थोड़ा सा डिफाइन कराना चाहता था, इसलिए मैंने आपसे ये सवाल किया।
जी, ऑर्गेनिक है।
जब आपने ऑर्गेनिक कह दिया तो समझ लो पूरी तरह है कि मान लिया कोई चीज़ ऐसी नहीं दी गई है हमारी मुर्गी को।
वो वो जो फार्मी अंडा होता है, वाइट अंडा, वो केवल फीड पे तैयार होता है और उसके अंदर कुछ ऐसे चीज़ें डाली जाती हैं, केमिकल्स वगैरह डाले जाते हैं, जिससे कि वो ज़्यादा अंडा लेने के लिए उनको उसका प्रयोग किया जाता है।
जी। बस बस। बिल्कुल।
इसके अंदर ये नेचुरल प्रक्रिया से अंडा आता है।
हम्म।
देखो आपने देखा मेल फीमेल इकट्ठे रखा हुआ है, बाहर बर्ड घूम रहा है और हरा चारा हम इसको रेगुलर देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हरा चारा दे रहे हैं। दूसरा क्या है कि जो फीड है वो फीड भी आपका मतलब अपना बनाया हुआ फीड है, ये नहीं है कि किसी कंपनी का फीड है या कुछ है, वो अपने फीड पे आप इसे तैयार कर रहे हैं।
हाँ जी, हाँ जी जी, ऑर्गेनिक फीड है जी, बिल्कुल अपना बनाया, बिल्कुल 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 नेचुरल तरह से हम अंडा लेते हैं ताकि वो फ़ायदे लोगों को मिल सकें जो लोग जिस पर्पज़ से इसको यूज़ कर रहे हैं।
बिल्कुल। जी। एक चीज़ मैं किसान भाइयों की तरफ से कहना चाहता हूँ कि अगर कोई किसान भाई हमें और आपको और आपके फार्म को कैमरे की नज़र से देख रहा है और कहीं ना कहीं वो बेरोज़गार है और उसके दिमाग में कुछ हट के आए कि भाई मैं भी कुछ करूं, कुछ ऐसा करूं, तो आप उनकी क्या हेल्प कर सकते हैं और क्या उन्हें कुछ सुविधा प्रोवाइड करा सकते हैं जिससे कि वो भी अपना भविष्य इसमें जो है बना सकें?
जी जी बिल्कुल सर, देखिए हमारी तरफ से हेल्प की पूरी सपोर्ट है। एक तो फ़ोन के माध्यम से वो जानकारी ले सकते हैं, कोई बीमारी का अगर सामना कर रहा है कोई व्यक्ति, वो हमसे जानकारी ले सकता है कैसे ये बीमारी ठीक हो सकती है।
जी।
और उसकी पहले से पालन, मतलब पालने से पहले वो एक बार विजिट करके हमारे पास इसकी बेसिक ट्रेनिंग ले सकता है दो घंटे की, वो हम फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे, बिल्कुल उसका कोई चार्ज नहीं है हमारी तरफ से।
जी। हम्म। हाँ, वो समझ सकते हैं भाई क्या है। जी जी जी।
और रहने की भी हमने व्यवस्था यहाँ रखी हुई है, कोई अगर आता है तो एक रात रहना भी पड़ जाए, दूर से आ रहा है तो वो भी हमने रख, उसके लिए प्रिविलेज रखा है।
हम्म। जी।
और यदि कि मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि डबल एफ जी ब्रीड के ऊपर यदि कोई काम करना चाह रहा है तो सबसे मेन जो खास ध्यान देने वाली बात है वो है कि ब्रीड।
जी।
क्योंकि बहुत सारी क्रैलर है, देसी ब्रीड्स हैं, उनको मिक्सिंग वाली ब्रीड मार्केट में जो चल रही है वो ध्यान रख लेते समय ध्यान रखें कि डबल एफ जी है या नहीं, उसके बारे में अच्छी तरह पड़ताल कर लें।
हाँ, वो मतलब मिक्स हो जाती है।
और हमारे पास उसका मतलब पेरेंट स्टॉक अवेलेबल है। अभी जैसे आपको अगली वीडियो में हम दिखाएंगे पूरा हैचरी यूनिट, जिसमें पेरेंट स्टॉक भी होगा, जो कैसे वहाँ लेबर काम करती है, कैसे अंडा उठता है, कैसे हैचरी तक पहुँचता है, कैसे उसमें से चूजा बनता है, ये पूरा हम उसमें दिखाएंगे।
जी। जी।
क्योंकि हमारा लगभग एक से डेढ़ लाख चूजा महीने का निकलता है, जो कि लोगों तक पहुंचता है, और ये बहुत पुराने समय से हमारा वो काम चल रहा है।
जी। तो सर अगर कोई किसान भाई आपसे चूजा खरीदना चाहे तो वो आप कैसे प्रोवाइड कराते हैं?
जी। चूजा हम लोग, हमारा सिस्टम जो है इसका बहुत बड़ी सेल है हमारे पास।
जी।
हम ये की बात कहना चाहेंगे कि यदि कोई व्यक्ति हमसे चूजा लेने के लिए आ रहा है तो वो एक बार कंफर्म करके आए, क्योंकि इसका एक पंद्रह बीस दिन का वेटिंग रहता है।
जी। अच्छा अच्छा।
उसके लिए हम कुछ बुकिंग अमाउंट अपने अकाउंट में डलवाते हैं, जिससे कि ये तय हो जाता है कि उसकी किस रेट को चूजा उसे मिलना है।
जी। बिल्कुल।
उसके बाद यदि क्वांटिटी एक हज़ार प्लस है तो बाय ट्रेन भी हम ये भेज देते हैं।
जी।
यदि कोई सौ दो सौ की डिमांड करता है तो उसके लिए वो खुद आके यहाँ से ले जा सकता है। यदि हमारे से पॉसिबल हुआ कि उस रूट पे कोई चूज़ा जा रहा है तो हम भेज भी सकते हैं, बट हम 500 तक चूज़ा हम बाय ट्रेन भेज देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
500 से हज़ार दो हज़ार जितना भी क्वांटिटी में कोई लेना चाहे।
तो सर जैसा आपने कहा 500 तक भेज देते हैं, अगर हम प्राइस की बात करें एक चूजे की तो वो क्या रखा हुआ है?
हाँ जी, मैंने पहले भी पहले भी बताया सर वीडियो में कि इसका जो एवरेज रेट प्राइस है वो पच्चीस रुपये के आसपास रहता है।
हम्म। हाँ, मतलब ये थोड़ा सा उछाल दबाव होता रहता है इनमें।
हाँ, वो कभी पैंतीस, तीस पैंतीस तक चला जाता है, कभी बीस तक भी आ जाता है।
हाँ।
वो डिमांड एंड सप्लाई जैसे कि जैसे भी, तो ये रेट है
हाँ, वो जैसे ही इसका है वही है। तो सर आपने ये सब जानकारी दी और आप जो है किसान भाइयों से डबल एफ जी और हमारा मुर्गी पालन के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
जी। देखिए सर, ये एक अच्छा रोज़गार का अच्छा ज़रिया है और शांति प्रिय काम है, क्योंकि आज की लाइफ में शहर की भाड़ दो, उसके अंदर लोग जो हैं पैसा कमाने के लिए सारा दिन एक रूटीन बनाए हुए हैं कि अपने घर से टिफ़िन लेके जाते हैं, एक नौकरी करते हैं दस हज़ार रुपये महीना की, और शाम को वही टिफ़िन लेके घर आ जाते हैं, और उनका यही रूटीन है काफ़ी सालों से, और वो नया कुछ नहीं कर पा रहे।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन अगर कोई व्यक्ति वो काम छोड़ के मुर्गी पालन करता है तो मैं ज़्यादा नहीं कह रहा कि वो बहुत ज़्यादा पैसा, पचास हज़ार रुपये एक मिनिमम महीने का आमदनी यहाँ से वो एक हज़ार बर्ड से कर सकता है। पचास हज़ार से जी।
और एक जो अपना काम, नौकर ना बन के एक जो है मालिक, छोटे मालिक बन गए, वो भी बहुत बड़ी बात है।
जी, अपना काम मालिक जी सर।
तो सर आपने ये सब जानकारी दी, अपना फार्म विजिट कराया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी सर, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, और आप आते रहिए, जब भी आपका चक्कर लगे हमारे पास ज़रूर आइए।
Thank you ji, thank you ji, thank you. और मेरी की हुई कोशिश आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं Ravi Tyagi, Ravizone Farming Leader से।